हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त ejaz shah. फ्रेंड्स, बात करेंगे floki inu, baby doge और डॉज किलर पर, जिसको leash भी कहते हैं। तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट और बहुत ज़रूरी हो सकता है अगर आप देखेंगे तो, अगर नहीं देखेंगे तो ना कुछ ज़रूरी, ना कुछ ये, ना कुछ वो। देखना कंटिन्यू कीजिएगा दोस्तों, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलते हैं अपने टॉपिक पर जल्दी से, और आप अपनी स्क्रीन पर सबसे पहले जो है वो डॉज किलर leash की प्राइस देख लें कि इसने पिछले 24 आवर के अंदर जस्ट जो है वो मोर देन 15% स्पाइक लिया है, इसकी प्राइस जो है वो बढ़ गई है। मैंने कल भी इस पर वीडियो बनाया था, उससे पहले भी वीडियोस बनाए हैं। जब से शिबेरियम की बातें चलने लगी थी तो 3-4 वीडियोस के अंदर मैंने इसका जिक्र किया था और उस वक्त इसका प्राइस जो है वो, अ, three hundred dollar, three hundred and fifty पर तकरीबन जो है वो चल रहा था। और मैं आपसे कह रहा था कि आप अगर इसके अंदर भी इन्वेस्टमेंट करें तो आपको बहुत ज़्यादा, अ, जो है वो यहाँ से प्रॉफिट मिल सकता है। ऑल दो कि ये मतलब वैसे देखने में token आपको महंगा मिलता है, लेकिन आपकी जितनी भी इन्वेस्टमेंट इसके अंदर होती वो, अ, यहाँ पर जो है वो डबल हो सकती थी सिर्फ शिबेरियम के रूमर्स के साथ ही। शिबेरियम की लॉन्चिंग के बाद इसका प्राइस और भी पंप करने के चांसेस हैं। The problem is के दोस्तों इसकी जो सप्लाई है वो तकरीबन 1 लाख टोकन्स के करीब है, कुछ ज़्यादा है ही नहीं। और हाई अगर आप इसका देख लें, मतलब हाई वो भी, अ, कॉइन मार्केट कैप पर, लेकिन वैसे अगर इसका हाई देखें तो बहुत ज़्यादा है। hotbit पर मैंने इसका जो हाई देखा है तकरीबन दोस्तों वो बनता है, अ, कोई दस हज़ार डॉलर के करीब, लेकिन यहाँ पर कॉइन मार्केट कैप पर जो शो होता है वो भी मतलब आठ हज़ार डॉलर है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आठ हज़ार डॉलर तक इसने स्पाइक लिया हुआ है। अच्छा, 8000 को छोड़ दे, मतलब ये शुरू वाला स्पाइक है, हम इसको मतलब उतना कंसीडर नहीं करते, लेकिन आ, कल परसों भी मैंने कहा था कि अगर मार्केट बुल रन ले लेता है दोस्तों तो दो ढाई हज़ार से तीन चार हज़ार डॉलर तक, मतलब ये कह सकते हैं कि तीन चार हज़ार डॉलर तक इसका प्राइस जाना कोई बड़ा मसला नहीं है, क्योंकि जस्ट token ही 1 लाख है और सारे सप्लाई के अंदर है। यहाँ पर आल दो कि ये मतलब कंफर्म नहीं कर रहे कॉइन मार्केट कैप वाले, लेकिन ये सारे सप्लाई के अंदर आ चुके हैं, मतलब मा-, लोगों के पास हैं। अच्छा, इसकी भी बर्निंग में भी मतलब आइंदा आने वाले वक्त में कभी हो जाए। टीम ने हमेशा ये कहा है कि हम इसको इथेरियम के बराबर में मतलब लेकर आना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इसका प्राइस जो है वो इथेरियम के टक्कर के साथ चले। यूटिलिटी इसकी क्या है दोस्तों, ये यूज एक्चुअली होता है, अ, मतलब जो शिबोशीज हैं, एनएफटीज का जो प्रोजेक्ट है shiba Inu का, जिसमें आपने बहुत ज़्यादा एनएफटीज जो है वो देखी होंगी। दस हज़ार एनएफटीज तकरीबन दोस्तों आधे घंटे के अंदर सेल हुई थी और वो मतलब उसके लिए उस वक्त यूटिलिटी जो बनाई गई थी वो थी leash के साथ। और आगे आने वाले वक्त में इसकी यूटिलिटी क्या है, मतलब मैं यहाँ पर ये भी आपको चीज़ क्लियर कर दूँ। देखिए, जितनी भी सेल होनी थी एन एफ टीज़ की वो हो चुकी, लेकिन क्या आगे भी होगी? ज़रूर होगी दोस्तों, क्योंकि प्रोजेक्ट्स ने तो ऑनगोइंग मतलब ये चलना ही है, एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है। और अब Shiba Inu का प्रोजेक्ट जो है वो ऐसा हो मतलब हो गया है कि ये मेरा ख्याल है कि डेड कभी भी नहीं होगा, मतलब इसका कोई भी token अब डेड नहीं होगा। हाँ, प्राइजेस जो है वो अप एंड डाउन होती रहती हैं, वो तो मतलब हमेशा मैं आपको कहता हूँ भैया बीटीसी और इथेरियम की भी होती है तो शिबा डॉज की क्यों नहीं हो सकती, इसकी भी हो सकती है, ठीक है। तो प्राइजेस का डाउन आना एक अलग बात है। तो अब बात यह है कि इसकी यूटिलिटी एनएफटीज के साथ है। एनएफटीज की यूटिलिटी क्या है दोस्तों? आने वाले वक्त में Shiba Inu का जो गेम है ये ब्लॉकचेन पर आएगा, मतलब शिबरियम पर आएगा, ठीक है, शिबा इटर्निटी जिसे कहते हैं, शिब इटर्निटी शायद नाम है, तो वो उस पर आएगा। अच्छा, वहां पर एनएफटीज की सेलिंग जो है वो चलती रहेगी। इसका मतलब ये कि इसकी यूटिलिटी भी वहां पर बनाई जाएगी। जैसे ये यूज होगा, मतलब आप अगर एनएफटी इसके बदले में बाय करेंगे तो ये आपको चाहिए होगा अगर आप वहां पर गेम प्ले करते हैं। इस तरह से इस बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आने वाले वक्त में इसके अंदर आ सकती है। इसलिए मेरा ख्याल है कि ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इसको कंसीडर करें। मैं ये नहीं कह रहा कि आप अभी जाएं और इसको बाय कर लें, मतलब वो अगर आपको सही लगता है तो करें, अदरवाइज छोड़ दें, क्योंकि वैसे अगर देखा जाए तो मार्केट के भी इसका कुछ ज़्यादा नहीं है, just seven crore seven crore and something है, तो यहाँ पर अपॉर्चुनिटी ज़रूर बनती है। हाँ, इस हिसाब से भी बनती है कि किसी भी वक्त शिबरियम लॉन्च हो सकता है और शिबरियम की लॉन्चिंग के बाद इन तीनों टोकन्स के बढ़ने के चांसेस हैं। अभी इसकी प्राइस बढ़ने का एक और भी रीजन है दोस्तों, वो आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि Shiba Inu token leash gets new listing trading volume skyrocket 913% trading volume जो है वो इसका इतना बढ़ गया। बात यह है कि एक एक्सचेंज पर ही आया है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और भी क्लियर कर दूं आपको कि ये बहुत कम एक्सचेंजेस पर अभी तक मौजूद है। जितनी एक्सचेंजेस पर ज़्यादा आएगा तो ये token जो है वो ज़्यादा बाय होगा। मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको ये कहा था कि ज़रूरी नहीं होता कि आप एक token पूरा ही बाय कर ले। फॉर एग्जांपल आप पाँच हज़ार की बिटकॉइन बाय कर सकते हैं, दो सौ डॉलर की भी कर सकते हैं। इस हिसाब से आप यहाँ भी कुछ मतलब जो है वो इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप जो है वो पूरा का पूरा token बाय करके अपने पास रखें। अगर आपको महंगा लगता है तो आप कुछ ले मतलब ले सकते हैं ताकि आपको कुछ यहाँ से भी प्रॉफिट मिले, ठीक है। उसके बाद अब चलते हैं floki Inu पर, तो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर दोस्तों, further following up on this Floki had a project lock 10.8 million worth of its tokens in its Floki locker protocol. तो floki Inu वालों का एक लॉकर प्रोटोकॉल है जहां पर आप लॉक करते हैं टोकन्स को, ठीक, वहां पर 10.8 मिलियन डॉलर्स के जो है वो token लॉक हुए हैं और इसका जो टोटल टीवीएल हो गया है, मतलब टोटल वैल्यू लॉक्ड, वो हो गई है 31.5 मिलियन डॉलर्स। यहां पर मैं आपको ये भी दिखा देता हूं, आप इनकी जो वो वेबसाइट है वो भी देख लें, ये इनकी वेबसाइट है दोस्तों। यहां पर गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलता है और लॉक your assets का, ठीक है। यहां पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का जो इंटरफेस है वो आपके सामने आ जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ से आप वॉलेट कनेक्ट करते हैं और फिर आप यहाँ पर अपने token जो है वो लॉक कर सकते हैं।
मैंने अपने token यहाँ पर लॉक शॉक नहीं किए हुए, तो इसलिए मुझे नहीं ज़्यादा पता कि यहाँ से कितना रिवार्ड शिवार्ड मिलता है, लेकिन कम्युनिटी जो है वो डेडिकेशन कर सकती है लॉकिंग करने के लिए ताकि token की प्राइस जो है वो बढ़े। अब इसका प्राइस दोस्तों देख लेते हैं, कल मेरा ख्याल है कि डाउन था, लेकिन अब आज यहाँ पर देखिए तो 6.26% इस वक्त अगेन आपको जो है वो अप नज़र आ रहा है। इसका मतलब ये है कि अभी भी वॉल्यूम जो है वो किसी भी वक्त बढ़ सकता है। कल भी मैंने अपनी वीडियो में जो कि साइबर वर्स पर रखा था, साइबर वर्स पर आप अभी तक अगर नहीं गए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों उसका लिंक मौजूद है, आप उसको भी ज्वाइन कर लें। वहाँ पर हम आपको ट्रेडिंग के तरीके सिखाते हैं। रिसेंटली मैंने वहाँ पर दो तीन वीडियोज़ इसलिए रखे क्योंकि cyber tech जो है वो हमारा हैक हो गया था, जिसको हमने रिकवर वापस कर लिया है। तो साइबर वर्स को भी आप जो है वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वहाँ पर आपको हम ट्रेडिंग की जो टेक्निकलिटीज़ हैं वो ज़रूर वहाँ पर सिखाएंगे आपको। अच्छा, बात कर रहे थे इसकी प्राइस की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वन मंथ का स्पाइक है, लेकिन वन डे के अंदर इसको देख लें ज़रा तो ये साइड वेज में आपको चलता हुआ नजर आ रहा है। मतलब कल जितना डाउन आया था आज उतना ही एक्चुअली अप चला गया। यहाँ पर सेवन डेज में इसको देख लेंगे तो सही से आपको पता चल जाएगा। ये इसने एक्चुअली हाई बनाया हुआ है यहाँ पर, जो कि 4067 पर है। इस वक्त आपको ये मिल रहा है 4052 पर। इसका मतलब है कि डाउन ज़रूर है, लेकिन कोई अब मेरा ख्याल है खास न्यूज़ भी ऐसी floki की मुझे नज़र नहीं आ रही, तो मे बी ये लोअर हाईज बनाए अब यहाँ पर और प्राइस नीचे आए। मे बी, मैं अगेन ये कह रहा हूँ कि मैं मैं भी कहता हूँ क्योंकि दोनों चीज़ों के चांसेस यहाँ पर होते हैं। अभी जिस तरह से प्राइजेस अप गए तो हमें ये चीज़ ज़रूर कंसीडर करनी चाहिए, लेकिन जिस तरह से मीम कॉइन्स का इस वक्त ट्रेंड चल रहा है तो पॉसिबिलिटी इस चीज़ की ज़रूर है कि मे बी इसका प्राइस जो है वो अगेन अप चला जाए, लेकिन रेजिस्टेंसेज हैं, वो रेजिस्टेंसेज जो है वो जल्दी तोड़ना थोड़ा मुश्किल ज़रूर होगा। baby doge coin को दोस्तों देख लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि baby doge जो है वो पोलिनेक्स पर लिस्ट हो चुका है, और ये मैं न्यूज़ आपके साथ जो शेयर कर रहा हूँ दोस्तों वो फोर आवर्स बिफोर का एक ट्वीट है जो आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, पोलिनेक्स पर भी आप इसको ट्रेड कर सकते हैं। उसके बाद बर्निंग की न्यूज़ यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि तकरीबन दोस्तों more than nine lakh dollars one week के अंदर token जो है वो बर्न किए गए हैं। नौ लाख डॉलर से ज़्यादा के token baby doge के बर्न हुए हैं। यहाँ पर जैसे ही इनका burn portal रिलीज हुआ है तो इनकी जो बर्निंग है उसमें बहुत ज़्यादा इंक्रीज आया है। मेरी नज़र में ये जो बर्निंग है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे पहले जो खुद टीम बर्निंग करती रहती है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब I don't know इसमें कितना हिस्सा है, खुद आप कैलकुलेशन कर लें अगर कि टीम ने कहा है कि अप्रैल फर्स्ट तक अगर आप एक token burn करेंगे तो हम फाइव करेंगे। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर जितनी भी बर्निंग हुई है उसका कुछ परसेंट जो है वो कम्युनिटी ने किया है, बाकी टीम ने किया है। तो यहाँ पर कम्युनिटी की खुद की जो डेडिकेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसलिए रखती है क्योंकि उन्होंने पैसे देकर वो token बाय किए होंगे और वहां से बर्न हो रहे हैं, तो वो जो पैसे हैं वो हमेशा के लिए लॉक हो गए। लेकिन टीम अगर करती है तो टीम के पास रिजर्व्ड token होते हैं, मतलब वो बाय किए हुए नहीं होते, ठीक है। तो उससे इतना ज़्यादा फ़र्क एक्चुअल मार्केट के अंदर, उसकी फाइनेंस के अंदर एक्चुअली नहीं आता। अच्छा, एक और न्यूज़ यहाँ पर baby doge स्वैप को लेकर आपके साथ शेयर करता हूं दोस्तों कि baby doge स्वैप जो है उसने लोवेस्ट फीस कर दी है बिटकॉइन की ट्रेडिंग के लिए। मतलब आप अगर baby doge स्वैप पर जाकर बिटकॉइन बाय एंड सेल करें, वो अल्टीमेटली एक रैप्ड token होगा, तो वहां पर आपको फीस जो है वो सिर्फ 0.01% पड़ती है। मतलब ये परसेंटेज का हिसाब जो है वो ऐसे होगा कि आप कितने के बाय कर रहे हैं और वहां से जो है वो वन परसेंट होगा, ठीक। तो कुछ ज़्यादा मेरा ख्याल है कि ये नहीं है और ये यही क्लेम कर रहे हैं कि ये लोवेस्ट है, इतनी कम फीस कहीं भी और आपको नहीं मिलती। लेकिन baby doge की प्राइस जो है दोस्तों वो यहाँ पर करेक्शन कर रही है और आप देख सकते हैं कि प्राइस 4.56% इस वक्त इसका डाउन है। चार्ट को अगर आप देख लें तो सेवन डेज के अंदर आपको सही से जो है वो इसका पता चल जाता है। इसने जो यहाँ पर हाई बनाया उसके बाद, बल्कि इससे भी ज़्यादा हाई था, हाई बनाया और उसके बाद कंटिन्यू इसका प्राइस जो है वो डाउन से डाउन आ रहा है। और यहाँ पर वन मंथ का चार्ट जो है वो मैं आपको खोल लेता हूँ ताकि सही से जो है वो चीज़ें पता चल सकें। आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर लोअर हाइज बन रहे हैं। पॉसिबिलिटी इस चीज़ की है कि वंस अगेन एक बार फिर यहाँ से जंप करे और ये प्राइस बन रहा है zero point eight zero three zero का, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि थोड़ा बहुत जो है वो जंप करे। आप प्रॉफिट टेकिंग थोड़े टाइम के लिए यहाँ से कर सकते हैं, अदरवाइज इसकी प्राइस के मेरा ख्याल है कि zero point eight zero two nine two eight तक आने के चांसेस हैं। I hope दोस्तों वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।